सो गाइस आज हम करने वाले हैं one click photo editing वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको आ जाना होगा अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आने के बाद आपको अपनी प्ले स्टोर जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये जो वाला एप्लीकेशन है photo curves करके उस एप्लीकेशन को सर्च करना है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, उस एप्लीकेशन को यहाँ पे सर्च करूँगा और उस एप्लीकेशन को सर्च करने के बाद कुछ इस प्रकार का आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। ये वाला जो एप्लीकेशन है आपको अपनी मोबाइल पे इंस्टॉल करना है और सबसे पहले आपको अपनी जो एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है। तो मैं क्या करता हूँ, मैंने इसको इंस्टॉल करके रखा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो ओपन वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा उसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आ जाएंगे अपने एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पे आने के बाद फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोई से भी एक फ़ोटो जो है उसको यहाँ पे हम इंपोर्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने फ़ोटो को इंपोर्ट कर लिया गाइस। इंपोर्ट करने के बाद आपको क्या करना होगा, थोड़ी देर वेट करना है। जैसे ही फ़ोटो इंपोर्ट हो जाएगी आपको यहाँ पे ये जो प्रीसेट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कुछ इस प्रकार का, उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ी देर वेट करना है। वेट करने के बाद आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड करके एप्लीकेशन के ऊपर यहाँ पे ये जो वाला ऑप्शन है उसको देखने को मिल जाएगा। क्लिक करने के बाद आपको बहुत ही सारे यहाँ पे प्रीसेट देखने को मिल जाएंगे जो कि एकदम फ्री है और आपको इसको यूज़ करने के लिए कुछ भी पे नहीं करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं ये जो रेड एंड ब्लू वाला ऑप्शन जो देखने को मिल जाएगा प्रीसेट, उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दूंगा क्योंकि ये जो प्रीसेट है बहुत ही ज़्यादा मस्त है। तो इसके ऊपर यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही ये जो प्रीसेट है इसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। अप्लाई होने के बाद आपको यहाँ पे जो एडिट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो बीच में यहाँ पे सेंटर पे है उसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको बेसिक्स वाले जो ये ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जो सैचुरेशन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा उसके ऊपर क्लिक करना होगा और उसको हंड्रेड कर देना होगा। ये चीज़ें ये जो चीज़ें है वो करने के बाद आपको यहाँ पे राइट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ये जो फ़ोटो सेव आर्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये सेव आर्ट वर्क को, उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे मैं अलो पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे हमारी जो फ़ोटो है वो यहाँ पे आसानी से सेव्ड हो जाएगी। सेव करने के बाद आपको यहाँ पे पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। पिक्सार्ट एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो है इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा, एड फ़ोटो वाले ऑप्शन के ऊपर। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी जो ओरिजिनल फ़ोटो थी उसको यहाँ पे इंपोर्ट करना है। तो मैं यहाँ पे अपनी जो ओरिजिनल फ़ोटो है उसको इंपोर्ट कर लूँगा। इंपोर्ट करने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो फ़ोटो है उसको इंपोर्ट करने के बाद हम यहाँ पे इसको सेंटर में अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लेंगे, बिल्कुल कॉर्नर टू कॉर्नर।
अब यहाँ पे आपको इरेज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो ब्रश वाला है उसको इन्वर्ट करके आपको इरेज स्टार्ट कर देनी है। इरेज यहाँ पे आपको स्टार्ट कर देंगे तो आपको देखने को मिलेगा जो आपका मॉडल है वो अच्छी तरीके से यहाँ पे क्लियर होना स्टार्ट हो चुका है। तो मैं क्या करूँगा इस जल्दी से इस जो इरेजिंग है उसको कंप्लीट करूँगा और यहाँ पे आपको दिखाऊँगा किस तरीके से आप इसको मल्टीपल कलर में भी चेंज कर सकते हो। तो क्या करेंगे गाइस, सबसे पहले इसको जल्दी से इरेज करते हैं और उसके बाद आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से आप इस कलर को या फिर इस प्रीसेट को मल्टीपल कलर पे प्रीसेट पे यूज़ कर सकते हो और वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो गाइस जल्दी से हम यहाँ पे इरेजिंग कंप्लीट कर लेंगे, जो कि हमारी इरेजिंग जो है बहुत ही जल्दी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। इरेजिंग कंप्लीट करने के बाद आपको राइट वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे राइट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद वापस से राइट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे जो टूल वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे ये जो टूल वाला ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे एडजस्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ह्यू वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप जो है इसको इस तरीके से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो मल्टीपल कलर यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो अपनी फ़ोटो के अंदर। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक कोई सा भी कलर सिलेक्ट करूँगा, इरेज वाले टूल के ऊपर जाऊँगा, यहाँ पे इरेज वाला टूल सिलेक्ट करके यहाँ पे जो अपनी मॉडल है उसके ऊपर से ये जो इफेक्ट आ चुकी है उसको इरेज कर लूँगा। और ये करने के बाद ये हमारी फ़ोटो जो है बिल्कुल ही न्यू की न्यू रेडी हो जाएगी। और यहाँ पे इसको इरेज करने के बाद राइट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे ये चीज़ करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, आप जो भी चाहो वो कलर यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। और one click में आप अपनी जो फ़ोटो है उसकी यहाँ पे बैकग्राउंड को बिल्कुल ही चेंज कर सकते हो और वो भी जो आप चाहो उस कलर के अंदर। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आप चाहो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमें फॉलो भी कर सकते हो हमारे इंस्टाग्राम के ऊपर और लाइक भी कर सकते हो। तो thanks.